है देवी सज्जनों, भाइयों बहनों, नमस्कारम नमस्कारम बच्चों, दिवस नमस्कारम। कैसे हैं आप सब? हाँ, उम्मीद है मुझे आप सब बहुत बढ़िया हो बच्चों। जल्दी से आ जाओ यार, हेलो हाय करो, जल्दी से आ जाओ। चलो चलो चलो। से सबसे बेस्ट पार्ट क्या है मालूम है क्या आप लोगों से मिलने का? मैं आज आपको बताता हूँ बेस्ट पार्ट क्या है। बेस्ट पार्ट ये है कि आपके लेक्चर का सबसे बेस्ट पार्ट मैं आपको बोलने वाला हूँ क्या है। <laughs> इतनी छोटी सी बात है, but I was so happy कि यार कम से कम है ना आपका लेक्चर है इसलिए अच्छे कपड़े पहनने का एक होता है, राइट? मतलब नहीं तो क्या दिन भर तो क्या अपने बस हो गए नाइट ड्रेस में है पड़े हुए, लेकिन एक लेक्चर रहता है तब थोड़ा सा मजा आता है कि भाई हाँ चलो भाई बच्चे आने वाले, जरा इज्जत वाले थोड़े ठीक ठाक कपड़े पहन लो, है कि नहीं? तो यार आपके लेक्चर का बड़ा इंतजार रहता है मुझे कि कम से कम चेक करने के लिए तो मिलता है कि क्या जो पुराने कपड़े थे अभी वो अभी आ भी रहे हैं या लॉकडाउन में खा खा के मोटे हो गए। आते जाओ और सर की वीडियो को लाइक करते रहो, करते भी जाना। Riddhi, Riddhi Chitlangia, Riddhi ji thank you so much. आज किसने पहले किया, बपुन ने पहले किया कि रिद्धि ने पहले किया? ये दोनों हमेशा एकदम अव्वल रहते हैं। मुस्कान हेलो, दिव्यांशु बेटा हाय। सही बोले सर, है ना दिव्यांशु, सही बात बोला कि नहीं मैंने? नहीं तो क्या दिन भर तो क्या अभी कैसे कपड़े पहन रहे हैं आप भी घर पे, आपको भी मालूम है, मुझे मालूम। हालांकि बच्चों अभी भी मैंने सिर्फ ऊपर के अच्छे कपड़े पहने, नीचे के मत पूछना, मत पूछना, मत पूछना। अक्षय मैं फिट हो गया, thank you बेटा यार, क्या जल्दी जल्दी खा रहे हैं। अच्छा आज थोड़ा सा मुझे अलाउ करना बच्चों, मेरा खाना आज मिस हो गया, खाना मैंने खाया नहीं तो थोड़ा सा सूप बना के दिया है, तो आपका लेक्चर चलते चलते थोड़ा सा सिर्फ मैं लेते जाऊंगा, जल्दी से आना। दिव्यांशु बोल रहा है सबसे पहले दिव्यांशु ने आज लाइक किया, क्या बात है, वेरी गुड दिव्यांशु। चलिए सब आ गए, अमीरदा, अक्षय, बपुन, दिव्यांशु, रिद्धि, अभिजीत, सबको चलो नमस्ते। चलिए आ जाए बच्चों सभी। दिव्यांशु आज भोजन इसलिए नहीं हुआ क्योंकि आज सामान लाने बाहर जाना था मार्केट में और बहुत टाइम लग गया, बहुत ज्यादा। लेकिन चलिए देवी सज्जनों, I think अब वक्त आ चुका है, जल्दी से let's continue with our illustration. Illustration ही बोल रहा हूँ, इलस्ट्रेशन तो खैर एग्जीक्यूटिव को पढ़ाना है, आप, आप जब एग्जीक्यूटिव में आ गए तब मैं आपको इलस्ट्रेशन पढ़ाऊंगा ना, प्रैक्टिकल चीजें होगी। आज तो खैर कंटिन्यू करते हैं अपने cseet के इस बोरिंग से चैप्टर के साथ। चैप्टर थोड़ा बोर है क्योंकि इसमें बहुत सारा डेटा है, बट don't worry बच्चों, आपका काम आसान कराने के लिए हम है ना यहाँ पे, हम आपको देते ही जा रहे हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं। देवी सज्जनों, भाइयों बहनों, <laughs> वंस अगेन स्वागत है आप सभी का। Let's continue. चलिए ओके, ये लीजिए स्क्रीन आ गया आपके लिए।
Okay, let's continue. Yes, चलो हाँ, मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ, नोट्स करके ओपन हो जाओ जल्दी से, मजा आ जाता है आपके लेक्चर में। थैंक यू बेटा। चलिए ओके, आओ जब बच्चों, अभी आपको स्क्रीन भी दिख रही है, I continue. Okay, public and private sector bank. अभी हम बैंक के बारे में पढ़ रहे थे, public sector and private sector bank के बारे में पढ़ेंगे। पब्लिक सेक्टर बैंक मतलब जिसमें गवर्नमेंट का ज्यादा होल्डिंग है, मेजोरिटी होल्डिंग है। प्राइवेट सेक्टर बैंक की एग्जांपल देना जल्दी से, आईसीआईसीआई, आईजीआईजीआई या एचडीएफसी। क्या बात है sir. The banking sector was developed during the British era. The British, ये कुछ काम का नहीं है, जो काम का है मैं उसको प्रॉपर ऐसा हाईलाइटर लेके हाईलाइट करके दूंगा। बीच बीच में जो मेरे ये ऐसे पेन के मार्क्स आ रहे हैं वो अंडरलाइन नहीं करने हैं। ये जो पिंक कलर में आपको पेन के मार्क्स दिख रहे हैं वो मैं क्यों करता हूँ, ताकि मैं आपको दिखाऊं कि मैं क्या कौन सी लाइन पढ़ रहा हूँ, राइट। क्योंकि आप मल्टीटास्किंग करते हो ना, आप मेरा लेक्चर देखते देखते नीचे मल्टीटास्किंग विंडो में क्या कर रहे हो मुझे बड़ा अच्छे से पता है, है कि नहीं। Instagram पे जाके फोटो लाइक कर रहे हैं बच्चे। चलिए फोकस कीजिए पढ़ाई पे, मल्टीटास्किंग ना करना। लेकिन मैं बीच बीच में जो पिंक लाइन से अंडरलाइन कर रहा हूँ बच्चों, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। Whatever is important and what I want you to underline, I'll ensure that I take a highlighter and explicitly mention that this is to be highlighted. Fair enough, dear students, let's continue. So banking sector was developed by the British East India Company, set up three banks, ठीक है, उन three banks रखे, Bay of Bengal, Bay of, sorry, Bank of Bengal, Bank of Bombay, Bank of Madras. Yes, ये बच्चों अंडरलाइन करना। तीन ईस्ट इंडिया कंपनी तीन बैंक रखे थे, Bank of Bengal, Bank of Bombay, Bank of Madras. These three banks were later merged and called Imperial Bank. Underline करना, एमसीक्यू में आएगा ही आएगा। इंपीरियल बैंक कैसे आए थे, तीन बैंक को मर्ज किया तब इंपीरियल बैंक बनी। Okay, which was taken over by State Bank of India 1955. The Reserve Bank of India was established in 1935. Underline करना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब एस्टेब्लिश हुई, 1935 में। रिजर्व आरबीआई एक्ट जो है वो कब आई, 1934 में, पर आरबीआई एस्टेब्लिश हुई 1935 में। ओके, अंडरलाइन करना। Followed by Punjab National Bank, Bank of India, Canara, etcetera. July 19, 1960 was an important date in the history of banking system as it's one of the, uh, one of the date that 14 major scheduled commercial banks having a deposit of more than 50 crores. ये important है, पर याद रखना जुलाई 19, जुलाई 19, 1969, ठीक आज से 9 दिन बाद जुलाई 19 आएगा। और जुलाई 19 के दिन चौथा 14 बैंक्स को नेशनलाइज किया गया था। नेशनलाइज किया गया मतलब समझते हो बच्चों, पहले बैंक्स अपने अपने हिसाब से काम करते थे, नेशनलाइज होने के बाद ये देश हित में समर्पित हो जाते हैं, देश हित में समर्पित हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि लॉस में काम करते, इसका मतलब ये नहीं कि प्रॉफिट नहीं करते, लेकिन ये देश हित को आगे रखते हुए देश के हिसाब से काम करते हैं। Fair enough? सो 14 बैंक्स को नेशनलाइज किया गया था। 14 बैंक्स हुए, ये 14 बैंक्स के नाम देके रखे, नाम आपको काम किए नहीं, पर एक रीडिंग जरूर देना उसको। Subsequently some private banks were also observed to suffer from governance problem. तो वो कुछ और प्राइवेट बैंक से जो प्रॉपरली गवर्न नहीं हो पा रहे थे, तो बैंक ने क्या कहते हैं, further there was a need to address the need of credit delivery in in a greater measure. In the second wave of nationalisation 6 banks were underline करना। तो सेकंड वेव में पहले इसमें 14 बैंक को नेशनलाइज किया गया, बाद में <clears throat> 6 बैंक को नेशनलाइज किया गया। ये डेट अंडरलाइन कीजिएगा, कब हुआ ये, अप्रैल 1988, 1980 में।
The number of public banks, including the State Bank of India and its associate bank, rose to 28 in 1980. 1980 में रफली 28 पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो चुके थे। ओके, तो चलिए बच्चों एक और बार ये देख लीजिए, 1969 में जुलाई 19 को क्या हुआ? तो जुलाई 19 को 14 बैंक्स को अपने नेशनलाइज किया गया। ओके, इंपीरियल बैंक कैसे बनी? तीन बैंक को जो ईस्ट इंडिया कंपनी बना था उनको मर्ज करके बनी। बाद में सेकंड वेव ऑफ नेशनलाइजेशन में कितने बैंक्स नेशनलाइज हुए? छह बैंक देवी सज्जनों, कम कितने? छह बैंक नेशनलाइज हो गए। ओके, ये आपको याद रखना है। कब हुआ ये? अप्रैल 1980 में सेकंड वेव। फर्स्ट कब हुआ था? जुलाई 19, 1969। Let's go ahead. PSB मतलब क्या? Public sector banks. Public sector banks have played an important role, ठीक है, ये सब ठीक है। दे हैव रैपिडली एक्सपांडेड, ठीक है, बहुत गांव-गांव में गए हैं। एमएसएमई, एमएसएमई मतलब क्या? स्मॉल, लाइक मीडियम, स्मॉल जो रहता है आपके micro, M for micro, S for small, M for medium, तो दो एम है, एक माइक्रो का और एक मीडियम का। तो जो छोटे छोटे बिजनेसेस है इनको भी इन्होंने काफी लोन दिया है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, उनकी वाहवाह की गई है। Despite the opening of the sector to entities in early 1990s, PSB remained formidable players. This is un-, un-, underscored by the fact that their market share in the overall banking credit and overall banking deposit was 63.2% and 66.9%. तो कुछ खास इतना रहा नहीं इनका। Though their market share come down, uh, has come down over the years, PSB may regain some of it, the most of it. ठीक है बच्चे, blah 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 है। They are now through the recognition of bad loans, the thorough, the, uh, through with the recognition of bad loans. पहले बहुत उनसे प्रॉब्लम होते थे, पीएसबी अच्छा परफॉर्म नहीं करते थे। पब्लिक सेक्टर बैंक बच्चों एक आपको हार्श ट्रूथ बताओ, गवर्नमेंट के जितने भी, जितने भी, जितने भी इनिशिएटिव्स है, गवर्नमेंट के जितने भी संस्था है, उसमें से कई संस्थाएं बहुत गड़बड़ है, गवर्नेंस का प्रॉब्लम है, डिलीवरी बहुत स्लो है, प्रोसेसिंग बहुत कम है, सब ऑप्टिमम लेवल पे काम करते हैं। और वही बच्चों प्राइवेट सेक्टर देखना यार, प्राइवेट सेक्टर में क्या क्या सर्विस मिलती है आपको। क्यों? प्राइवेट सेक्टर में एक बंदे का पैसा लगा हुआ रहता है। आप गवर्नमेंट स्कूल में जाना, किसी का पैसा लगा हुआ नहीं, टीचर वहां पे आता है, बैठो बच्चों आप भी बैठो, मैं भी बैठता हूँ, आप भी डब्बा खाओ, मैं भी डब्बा खाता हूँ, कुछ कुछ स्कूल्स में। लेकिन प्राइवेट कोचिंग क्लासेस अच्छा क्यों पढ़ाते हैं? क्योंकि प्राइवेट कोचिंग क्लास में वहां पे एक टीचर का पर्सनल इंटरेस्ट रहता है। ही नोज कि if he doesn't teach good, his goodwill will not be there in the market, people won't refer his name ahead tomorrow, and if they are not going to refer, how is going to earn? So in a private sector thing, always a private bank or any private business, always remember, why do they give more better service? Because उसका पर्सनल इंटरेस्ट उसमें है। आज उसका नाम उसके साथ जुड़ा हुआ है। आज अगर मैं आपको अच्छा ना पढ़ाऊं तो मेरा नाम खराब होना है। वही बच्चों आज अगर मान लेते गवर्नमेंट का अगर ये क्लास स्कूल कॉलेज होता तो मैं कहाँ, मान लीजिए कोई टीचर क्यों मैं ऐसा, मतलब ऐसा हो जाता ना कि टीचर सोचते हैं मेरा नाम नहीं है वहाँ पे, पढ़ाना चाहिए, उनको सैलरी बहुत अच्छी मिलती है, बहुत मतलब बहुत अच्छी मिलती है, बट स्टिल क्योंकि मेरा नाम उसके साथ एसोसिएटेड नहीं, नाम खराब भी हो गया तो किसका खराब होगा? कॉलेज का, क्लास का खराब होगा, अपना क्या है। इसलिए थोड़ा सा हर जगह अगर आप देखो तो पब्लिक सेक्टर में ये प्रॉब्लम दिख के आता है। वैसे गवर्नमेंट के पब्लिक सेक्टर बैंक जो थे पहले बड़े लॉस वॉस में थे, लेकिन अभी बोल रहे हैं कि अभी वो थोड़ा है, उनको समझ गया कि बैड लोन्स कैसे पहचानने का, वो एफर्ट्स भी ले रहे हैं इंप्रूव करने के लिए। More so over the government is continuously pumping them with new capital भी दे रहा है गवर्नमेंट, उसको कट करेंगे, पूरा पैराग्राफ कट करेंगे। कहा गया है कि गवर्नमेंट की बैंक पहले अच्छी नहीं थी लेकिन अभी अच्छी हो रही है, तो क्या करे, इसका क्या एमसीक्यू बनाओगे?
While some PSBs, right, ये PSB के नाम देके रखे आपको, Canara are, are lumbering giants, they did not balk when it was time to adapt to changes. They did not change करने चाहिए थे जो बड़े-बड़े बैंक्स थे, इतने बड़े-बड़े बैंक्स थे ये गवर्नमेंट के, लेकिन जब चेंज करने का वक्त आया चेंज से बड़े पीछे रह गए। Adapt changes in the financial system and customer requirements, embracing retail. तो ये चेंज नहीं जल्दी से कर पाए। कट करेंगे इस पॉइंट को, ओके सिर्फ बच्चों कट करेंगे इस पॉइंट को, मतलब आप बोलोगे सर फिर आपने दिया ही क्यों? अरे बच्चों समझो मेरी बात, ये आपके मॉड्यूल में है। व्हाट एवर इज इन मॉड्यूल, मेरा आपसे प्रॉमिस है कि मैं हंड्रेड परसेंट पढ़ाऊंगा, आपको कुछ और दूसरा बुक देखना नहीं पड़ेगा। So I am teaching you but I am telling you what is going to be important, उस पर कोई एमसीक्यू नहीं बनना, सो कट कर देने का, ओके। और recent drastic initiatives of the government of India is going to change the scenario. अभी अभी सिनेरियो चेंज होने वाला है, वो बोल रहे गवर्नमेंट ने बहुत भारी का किया है, क्या करें, इसका क्या एमसीक्यू बनेंगे। As a banking reform measures, 10 public sector banks will be merged into 4 entities. This would take the number of banks in country from 27 in 17 to 12. तो अभी 27 बैंक्स थे, उसमें सब सब 12 हो जाएंगे। अगर ये मर्जर हो गया, 10 बड़े बैंक्स को मर्ज करके 4 बड़े एंटिटीज में कन्वर्ट करने वाले। The banks have, uh, have been chosen for merger on the basis of ensuring that there is no disruption in the banking services and that the bank should benefit from the increased CASA. CASA मतलब क्या? Current account, savings account. ये current, current account, current, uh, savings account ये जब बढ़ जाएंगे, 10 बैंक जब मर्ज होके 4 बन जाएंगी, हर बैंक को एक बहुत बड़ा बेस मिलेगा कस्टमर का काम करने के लिए। जब वो इतना बड़ा बेस मिलेगा, स्केल होंगे। इस ने क्या मर्ज करेंगे, बैंक को मर्ज करके कन्वर्ट कर देंगे उनको 4 बैंक्स में, जिससे उनको बड़ा मिलेगा कासा, करंट अकाउंट, सेविंग्स अकाउंट, बड़ा बेस मिलेगा, बड़े बेस पे काम कर पाएंगे, इकोनॉमीज ऑफ स्केल उनको एक्सपीरियंस होंगे and they will be able to deliver more better service. लेकिन गवर्नमेंट हमेशा स्कीम पेपर पे बहुत बढ़िया लगता है, इंप्लीमेंटेशन हर बार अच्छा नहीं होता। This banks mergers and the ones already carried out will lead to the creation of big banks. These banks would be able to compete globally, काम कर पाएंगे। Cut, cut. The largest of the mergers announced is that of Punjab National Bank, Bank and Oriental Bank. Underline करना. One of the largest merger कौन सा हुआ है? PNB और Oriental Bank of Commerce and United Bank. The amalgamated entity to be called Punjab National Bank. इन सबका मर्जर हुआ और नाम लेकिन पंजाब नेशनल बैंक ही रहा। पंजाब नेशनल बैंक उसमें ओरिएंटल बैंक मर्ज हो गई और आपकी नेशनल बैंक मर्ज होने के बाद will become the second largest public sector bank in India after State Bank of India. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बाद आज जो सेकंड लार्जेस्ट बैंक रही पब्लिक सेक्टर में कौन है? Punjab National Bank. It will also become the second largest bank in the India in terms of branch work with the combined total of इतने उनके ब्रांच हो जाएंगे। तो नंबर ऑफ ब्रांचेस के हिसाब से भी वो सेकंड लार्जेस्ट बन जाएंगे और साथ साथ में अगर आप देखें तो इनका जो ओवरऑल फाइनेंशियल असेट्स है उसके हिसाब से भी ये बन जाएंगे second largest public sector bank. The second merger announce was that of Canara and, तो ये एमसीक्यू में आ सकता है, कैनरा बैंक का किसके साथ मर्ज ये हुआ? सिंडिकेट बैंक के साथ।
Okay, the second merger announced was that of Canara and Syndicate, which would render the entity fourth largest बन जाएगी ये, ये भी अंडरलाइन कीजिएगा, fourth largest. The merger also has the potential to lead to large cost reductions due to network. Further, the similar business cultures of the two banks. Okay, बाकी सब ठीक है, blah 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 है कि हम साथ में आएंगे तो बहुत बढ़िया करेंगे, हम साथ आएंगे तो आग लगा देंगे, मार्केट में वाट लगा देंगे, बोलने की बात है। ओके, लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा मर्जर अनाउंस किया गया। ओके, तो आंसर ये किसका? कैनरा बैंक का and Syndicate Bank. Fourth merger announce is Indian Bank and Allahabad Bank. ये अंडरलाइन करना, एक और मर्जर है इंडियन बैंक विद इलाहाबाद। तो बच्चों इसमें क्या हो सकता है, इसमें मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन आ सकता है। एक तरफ आपको देंगे बैंक और बोलेंगे फाइंड देयर पार्टनर्स। पार्टनर्स मतलब क्या, जिनके साथ उनका मर्जर होने वाला है। Okay, this too would lead to doubling the size, इससे साइज डबल हो जाएगा। तो इंडियन बैंक का इलाहाबाद बैंक के साथ, इंडियन बैंक का इलाहाबाद रे है, इसके साथ होने वाला है मर्जर। तो बच्चों देवी सज्जनों एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हमारे कैनरा बैंक का होने वाला है सिंडिकेट के साथ, इंडिया का होने वाला है इलाहाबाद के साथ। ओके, इसके साथ साथ Imperial Bank of Bengal, Madras and Bombay, sorry Imperial नहीं, Bank of Madras, Bengal and Bombay, इन सबको मिलकर बनाया गया था Imperial Bank of India. Okay, ये तीन बैंक किसने बनाए थे? वो बनाए थे सर ईस्ट इंडिया कंपनी ने, राइट। आरबीआई कब आया? 1935 में। फिर नेशनलाइजेशन कब हुआ? ये जुलाई 19, 1969 में, जहां 14 बैंक्स का नेशनलाइजेशन हुआ। बाद में अप्रैल में भी 1980 में भी 6 बैंक्स का और नेशनलाइजेशन हुआ, लेकिन बाद में उसमें से मर्जर्स भी बहुत हो गए। ओके, फिर देखिए यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक कैसे बना है, तो इसमें आपके पास है यूनाइटेड बैंक, फिर ओरिएंटल बैंक और पंजाब नेशनल बैंक, इन तीनों को मिलकर जो बना उसका नाम क्या रख दिया उन्होंने? पंजाब नेशनल बैंक। इन दोनों को बोल दिया भाऊ तुमसे नाव काढून घ्या, निकाल दिया। ये second largest public sector bank बन गई है। तो ये एमसीक्यू आ सकता है, which is the second largest public sector bank in India, PNB. First largest कौन है पब्लिक सेक्टर बैंक? सबसे बड़ी SBI, State Bank of India. Okay, बाद में मर्जर अनाउंस किया है कैनरा का, कम ऑन, कैनरा का सिंडिकेट के साथ और इंडियन बैंक का इलाहाबाद बैंक के साथ। Fair enough. और वही पब्लिक सेक्टर बैंक क्या रहता है जिसमें मेजोरिटी कैपिटल किसके पास रहता है? गवर्नमेंट के पास। In India there are two types of private bank, old private sector bank, new private sector bank. वाह क्या बात, इंडिया में बच्चों दो टाइप के प्राइवेट सेक्टर बैंक है। कौन से दो? एक है ओल्ड प्राइवेट बैंक, एक है न्यू प्राइवेट बैंक। मतलब क्या क्लासिफिकेशन किया भाई, मान गए। Old private banks are those which existed at the time of nationalization, जो थे नेशनलाइजेशन के वक्त थे, but were to the small size, बड़े छोटे थे, कितना छोटा है, इसलिए उसको नेशनलाइज नहीं किया गया। तो ओल्ड प्राइवेट बैंक, प्राइवेट बैंक्स को अंडरलाइन करना, वो जो नेशनलाइजेशन के वक्त थे अस्तित्व था उनका, पर क्योंकि बड़े छोटे थे इसलिए उनको नहीं लिया गया नेशनलाइजेशन में। After the banking reforms this bank got licence to continue and have existed. Licence मिला और अब वो अपना अपना चलाते रहे along with the new private banks. At present there 12 old private banks. Underline करना, 12 ओल्ड प्राइवेट बैंक्स है जो नेशनलाइजेशन के वक्त भी थे। इनके नाम यहाँ पे देख रखे हुए, नाम आपके काम के नहीं, इतने याद नहीं आएंगे, बस 12 थे याद रखना। और ओल्ड प्राइवेट बैंक मतलब क्या, वो प्राइवेट बैंक जो तभी भी थे जब आपके दादाजी भी थे, मतलब कब, जब नेशनलाइजेशन हुआ 1969 एंड 1980। दादाजी को पूछेगा क्या ये बैंक के नाम आपने सुने हैं? अगर आप 1980 से दादाजी, तो क्या आपने इन बैंक के नाम सुना था? क्या तभी भी आपका खाता इस बैंकों में था? दादाजी कहेंगे हाँ हाँ हाँ। 1980 के वक्त के नेशनलाइजेशन के वक्त भी थे ऐसे 12 बैंक्स, इनको कहते हैं हम old private banks. Among the above, Nainital Bank is a subsidiary of Bank of Baroda, which has okay. Sector banks आगे देखो कितने नाम है, एक्सिस है, एच डी है, H D F C, I C I C I bank, Kotak है, I D F C है, यस है, यस बैंक, यस यस यस। पर ये yes academy है बच्चे बच्चों, वैसे ही हमारे पास यस बैंक भी है। ओके चलिए, स्मॉल प्राइवेट सेक्टर बैंक्स भी इंडिया में आए। बच्चों स्मॉल प्राइवेट सेक्टर बैंक्स थोड़े से अलग रहते हैं। क्या खासियत रहता है सर इनका? Are financial institute that have the licence to offer fundamental banking services by accepting deposits and lending. ओह, तो बच्चे स्मॉल प्राइवेट सेक्टर बैंक्स रहते हैं, ये बनाने के लिए इतने लाइसेंस या इतने रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है जितने बड़े प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के लिए। ये स्मॉल प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है, इनका एम क्या रहता है, ये आपको फंडामेंटल जो सर्विस रहता है कि एक्सेप्ट होगा, हम लोन हम दिया जाएगा, इतना गारंटी देते हैं। इसके अलावा बाकी सब मिलेगा नहीं मिलेगा गारंटी नहीं, इसके अलावा बाकी सब मिलेगा नहीं मिलेगा गारंटी नहीं। स्मॉल है ये। एक general private sector bank, if you go into ICICI and HDFC, you name the service and they would have it. Then you name the banking service and they'll have it. They can have their own mutual funds. Okay, they have their different schemes, they have their term insurance schemes. कल किसी ने पूछा था व्हाट इज टर्म इंश्योरेंस, तो टर्म इंश्योरेंस मतलब क्या बच्चों, आप बहुत बड़ा इंश्योरेंस आप निकालिए, उसमें से प्रीमियम भरना पड़ता है, प्रीमियम आपको एवरी ईयर भरना पड़ता है। टर्म इंश्योरेंस के केस में क्या होता है कि अगर आपका वो इंश्योरेंस पॉलिसी रहता है, जैसे मैंने मान लीजिए जैसे मेरी पॉलिसी जो है वो 75 ईयर्स तक है, तो 75 ईयर्स तक अगर मेरी पॉलिसी भी रही तो मैं अगले 10 साल 15 साल तक रहता है अलग अलग टर्म इंश्योरेंस, जैसे आप लोग, मैं 10 साल तक मान लीजिए सर्टन अमाउंट ऑफ प्रीमियम देते रहूंगा जो इतना बड़ा नहीं रहता है। मान लीजिए अट्ठाईस हजार रुपये तीस हजार रुपये मैं हर साल देते रहूंगा अगले 10 साल तक, और कवर मेरा कब तक है, 75 साल तक। तो 75 ईयर्स तक मुझे कवर मिला है रफली, 10 साल तक रफली मान लीजिए मुझे प्रीमियम भरना है, प्रीमियम कितना रहेगा रफली मान लो पच्चीस हजार रुपये रहेगा, और कवर कितना है 1 करोड़। कवर 1 करोड़ मतलब क्या कि अगर 75 साल तक अगर मुझे कुछ हो गया बच्चों, अगर कल मुझे कुछ हो गया ना, तो बच्चे बड़े खुश हो रहे, अच्छा सर को कल सर को कुछ हो गया तो एक करोड़ मिलेगा हमको, आपको नहीं मिलेगा। नॉनसेंस। आपने ऐसा कहना चाहिए सर आपको कुछ नहीं होगा सर, हमारी दुआ है आपके साथ है। एटलीस्ट सर जब तक आप हमारा सिलेबस खत्म कर रहे हो तब तक तो हम आपको दुआएं देंगे सर, उसके बाद तो दुआएं नहीं मिलेगी सर, लेकिन जब तक आप हमारा सिलेबस पढ़ा रहे हो तब तक तो कम से कम दुआएं देंगे कि नहीं आप मुझे। तो अगर तब तक मुझे कुछ हो गया तो मेरे फैमिली को वन करोड़ मिलेगा। तो पचहत्तर साल तक कवर बच्चों, पचहत्तर साल तक कवर, लेकिन पचहत्तर साल तक मुझे क्या इंश्योरेंस नहीं भरना, प्रीमियम नहीं भरना है, प्रीमियम मुझे दस साल भरना है, अगले दस साल तक पच्चीस पच्चीस हजार रुपए हर साल देने। कितना हुआ पच्चीस पच्चीस हजार रुपए दस साल का कितना हो गया, ढाई लाख रुपए। ढाई लाख रुपए दिया मैंने, पर कवर है मुझे सेवेंटी फाइव ईयर्स तक का, कितने का, एक करोड़ का। सेवेंटी फाइव ईयर्स तक मुझे कुछ हो गया, एक करोड़ रुपए मेरे फैमिली को मिलेंगे। ढाई लाख डाल के एक करोड़ मिल गया। अब आप बोलोगे सर ये तो लॉस हो रहा है इनका। अरे लॉस हो रहा है इनका मतलब क्या, हर इंसान अपनी जान बचाएगा कि नहीं बचाएगा? लाइफ बचाओगे कि नहीं बचाओगे? बचाओगे। तो ये रेयरली ऐसा होता है ना, सेवेंटी फाइव ईयर्स तक का मैंने निकाला तो यूजुअली चल जाता है, एक इंसान निकल लेता है, सेवेंटी फाइव के आगे भी निकल लेता है, अस्सी साल तक चल जाता है, पॉइंट एटी ईयर्स तक निकल अपनी जिंदगी जी लेता है। तो होता क्या, अगर आप एटी ईयर्स तक जिए तो आपको एक रुपए नहीं मिलेगा, आपके ढाई लाख रुपए गए। सेवेंटी फाइव के बाद आप एक दिन भी एक्स्ट्रा जिए, गॉन, आपको एक रुपए भी नहीं मिलेगा आपकी फैमिली को। तो ऐसे बहुत अलग अलग प्रोडक्ट्स रहते हैं। ये प्रोडक्ट कभी भी ये स्मॉल बैंक्स जो रहते हैं वो नहीं निकालते इतना। Small private bank, I C I C I bank में आप जाओ आपको ये प्रोडक्ट मिलेंगे। कोटक में जाइए आपको मिलेगा, H D F C bank में आप जाइए वहां आपको मिलेंगे। ये स्मॉल प्राइवेट बैंक जो रहते हैं ये मेन फंडामेंटल जो मेन है ना, मेन बैंकिंग, भाई तुम पैसा डाल सकते हो और पैसे ले, लोन हमसे ले सकते हो, बस ये तो हमारे पास है, बाकी हो ना हो ऐसी बात होती है। बस इसको बोलते हैं प्राइवेट। इसमें ज्यादा रूल रेगुलेशंस नहीं रहते, ज्यादा झंझट नहीं रहती। तो जो एक छोटे एंटरप्रेन्योर्स रहते हैं जिनका छोटा कैपिटल रहता है, ये यूजुअली बड़े बड़े प्राइवेट बैंक नहीं डालते, वो स्मॉल बैंक में चले जाते हैं। बैंक चलाना ही आपको, थोड़ा सा कम कैपिटल है आपका, थोड़ा मतलब भाई कम है, लेकिन वैसे ऐसे तो आम आदमी के हिसाब से ज्यादा ही है, लेकिन उतना थोड़ा कैपिटल आपके पास, बहुत ज्यादा कैपिटल नहीं है आपके पास करोड़ों का, तो आप प्राइवेट बैंक मत खोलिए, स्मॉल प्राइवेट बैंक खोलिए। The aim of this bank is to provide financial inclusion of, uh, to those, uh, those sections of the economy which is not served by other banks. तो जो अदर बैंक, जो बड़े बड़े बैंक है जो नहीं जाते ना गाँव में, वहां ये जाने का एम रखते हैं। यूनिट स्मॉल मार्जिनल फार्मर्स को जाएंगे, माइक्रो छोटा business, small business, medium business. Sir छोटा स्मॉल मीडियम ये क्या साइज बोल रहे हैं? अरे बच्चों साइज है लेकिन किसका, बिजनेस का। जैसे छोटे लोगों के बिजनेसेस के लिए भी ये लोग लोन देते हैं। The list of small private, small private लोग आपको नाम यहाँ पे देके रखे हुए, सुयोदया, सुयोदया, यू, यू जीवन, ये नाम आपको जरूर पढ़ के जाना है बच्चों, पढ़ के जरूर जाना है, एग्जाम में आ सकता है find the odd man out. तो स्मॉल वालों के नाम आप आसानी से समझ सकते हो, पहचान सकते हो। ये स्मॉल वाले बैंक जो रहते हैं कभी भी ऐसा बड़ा नाम नहीं देते, पंजाब नेशनल बैंक, पंजाब नेशनल है भाई, नाम में लिखा है।
इलाहाबाद, इट्स बड़ा बड़ा सिटी है भाई, ऐसे छोटा छोटा नाम देते, छोटा छोटा नाम, छोटा छोटा नाम। इक्विटास का नाम है जना, जना, AU, AU bank, small bank, Fincare, north east small, नाम भी लिखा है स्मॉल, उत्कर्ष, अभी देखो नाम कैसे है, नेशनल लेवल का नाम लग रहा है उत्कर्ष, नहीं, तो ये सब रहते हैं आपके छोटे small private banks. Almost every reform is born out of crisis. अच्छा एक मिनट के लिए कुछ लैग वैग तो नहीं आ रहा, मैं एक बार देख लूं, मैं एक बार देख लूं कुछ लैग वैग तो नहीं आ रहा है, सब परफेक्ट चल रहा है, कहीं जल्दी से बताएंगे बच्चों। परफेक्ट लिखिए, लिखिए जल्दी से चैट बॉक्स में sir perfect. Indian banks and Allahabad bank seventh largest, ठीक है, यस दिव्यांशु कुछ लिखा है, ओके। मेरे दादाजी बैंक में ही थे, क्या बात है, वेरी गुड। सर आपको कुछ नहीं होगा सर, हमारा और हमारे फैमिली की दुआ आपके साथ है, थैंक यू बेटा, परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट। बपुन आपको बफरिंग हो रहा है तो शायद आपके नेट में थोड़ा बड़ा प्रॉब्लम रहेगा, यहाँ पे मेरे ख्याल से परफेक्ट जा रहा है, बाकी लोगों को परफेक्टली चल रहा है, अभी सही चल रहा है, ओके भक्ति परफेक्ट और जबरदस्त समझ में आ रहा है, क्या बात है। हर्षंदा, हर्षनंदा, वाह नाइस नेम बेटा, थैंक यू, जबरदस्त समझ में आ रहा है, परफेक्ट परफेक्ट। चलो okay let's continue. So continue करेंगे। Almost every reform is born out of some crisis. बच्चों हमेशा देखना रिफॉर्म कब होता है, जब कुछ क्राइसिस होता है तभी कुछ नया ढूंढ कर लाते हैं हम। तो वैसे so is the case in the Indian economic, the balance of the payment crisis 1991 forced the government to begin dismantling the license permit Raj as Manmohan Singh began setting up framework for fiscal reforms under the Prime Minister Narasimha Rao's direction. Rangarajan as a governor began erecting a new monetary structure. तो बच्चों एक्चुअली अगर आप देखो तो मनमोहन सिंह जी का जितनी तारीफ करे इस बात में जो 1991 में उन्होंने रिफॉर्म्स लाए थे, आप देखना इन पे स्टडी करके, बाकी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आज हो, बीजेपी भी रहे तो भी वो इसको कभी नहीं, नहीं बोलेंगे। 1991 की जो लेगेसी है डॉक्टर मनमोहन सिंह की, जो उन्होंने डिसीजंस लिए, आज भी ऑलमोस्ट सब उसकी रिस्पेक्ट रखते हैं। It was a great great finance minister, great finance minister. मतलब आप बोल नहीं सकते 1991 में इंडिया में प्रॉब्लम क्या थे और उसमें से बाहर निकालने का एक मेवा अगर क्रेडिट जाता है ना बच्चों, एक में मतलब बहुत लोगों को जाएगा क्रेडिट, लेकिन Manmohan Singh played a very crucial role as a finance minister, Doctor Manmohan Singh. Okay, so सिंह साहब का नाम तो इज्जत से लेना चाहिए, he has really helped India a lot during those phases, right. Governor Rangarajan थे उस टाइम पे और उन्होंने एक नया बैंकिंग को एक नया स्ट्रक्चर दिया। बाद में although RBI had the mandate to issue new banking licenses, it did not until 1994। RBI दे सकता था लाइसेंस, लेकिन आरबीआई देते नहीं था। आज बच्चों जैसे इमेजिन करना, अगर आपका प्राइवेट बैंक नहीं होते, एक्सिस, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, कोटक, अरे बैंकिंग सर्विस में कितना प्रॉब्लम हो रहा था। आज इनकी सर्विस क्या है, सर्विस क्या है? अरे कोटक का मैं देखता हूँ, मेरा चेक वेक का कुछ बाउंस वाउंस हो गया, आके देते कभी कभी, सामने एक मेरे बैंक है, प्राइवेट वाले बहुत अच्छा सर्विस देते हैं, very good services. Okay, when the dust over the financial crisis settled, it was the time also the time when the markets were rocked by frauds. बहुत frauds हुए, CRB Financial being the prime example. It was a, a providential escape from, uh, for RBI, which was about to give banking license to CRB as well. तो देखना, तो ये सब प्रॉब्लम्स हो रहे थे। Okay, uh, institutions such as IDBI, ICICI, HDFC, UTI were given licenses. Other who managed were Centurion Bank, इनको भी लाइसेंसेस मिल गया। ठीक है, आगे Global Trust Bank was the first one to blow up among the new age banks in the midst of scandal. तो स्कैंडल क्या हो गया, ग्लोबल ट्रस्ट बैंक था, उड़ गया। It raised questions about the RBI's judgment, but the central bank was quick enough to identify problems and merge it with Oriental Bank. Oriental Bank के साथ आरबीआई ने उसको मर्ज कर दिया। तो आरबीआई के ऊपर भी प्रॉब्लम आए, लोगों ने उस पर भी उंगलियां उठाए कि बहुत सारे बैंक डूब रहे थे बीच में। Centurion Bank of Punjab and Times Bank merged with I D F C Bank, I D I, IDBI Bank <coughs> which merged. ठीक है, ये भी मर्जर दिए, कुछ काम के नहीं इतने। ओके, चलो बच्चों, उसके बाद में अब हमारे पास है Industrial Financial Corporation of India and Small Industries Development Bank of, तो बफरिंग होगा, चलिए चेक करिए। Okay, so at the time of independence in 1947, the Indian capital markets were relatively less developed. बच्चों 1947 यार अपना इंडिपेंडेंस के वक्त वहां पे क्या कैपिटल मार्केट्स थे, ये स्टॉक एक्सचेंज वगैरह जो आप इतने डेवलप थे। Okay, the demand for capital was growing rapidly. However, there was dearth of providers of capital. Banks that existed were not equipped. इतना उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं थी। कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, तो ये अंडरलाइन करेंगे IFCI, Industrial Financial Corporation of India. आज जो शेयर की डीलिंग होती है, आज जो सिक्योरिटीज की डीलिंग होती है, आज जो हमारा कैपिटल मार्केट है, ये इतना बड़ा कैपिटल मार्केट 1947 के वक्त में नहीं था, पर गवर्नमेंट ने शुरुआत की जुलाई 1 से, जहां पे हमने आईएफसी बनाया, आईएफसीआई बनाया 1948 में जुलाई 1। देखो जुलाई मंथ में बच्चों हम ये पढ़ रहे हैं और जुलाई मंथ में ही बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर में बहुत सारी चीजें हुई, राइट। सो याद रखना, गवर्नमेंट ने क्या किया, सबसे पहले आईएफसीआई बना। आईएफसीआई का full form Industrial Finance Corporation of Development of Infrastructure and that of Industry. Since then IFCI has contributed significantly to the economy वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है, कट कर देना। आईएफसीआई की गुणगान गाए कि आईएफसीआई ने बहुत इंडिया के लिए काम किया है, सही बात है। देखिए द लिबरलाइजेशन, बच्चों लिबरलाइजेशन मतलब क्या कि जो रूल्स एंड रेगुलेशन थे वो आसान कर दिए, जो फालतू के रूल्स एंड रेगुलेशन थे गवर्नमेंट ने हटा दिए, चीजें थोड़ी लिबरल कर दी, ओपन कर दी, फ्रीडम दे दिया। The liberalisation of Indian economy 1991 were made significant changes in the Indian capital markets. तो यही लिबरलाइजेशन 1991 में जो डॉक्टर मनमोहन सिंह ने काफी इसके लिए मेहनत किया, was significant changes in the capital markets and the financial system to aid raising of finance directly through a capital market. The constitution of IFCI was changed from a statutory corporation to a company under the Indian Companies Act. Subsequently, the name of the company was changed to IFCI Limited with effect from October 1999. तो ये raising funds directly through capital markets, ये IFCI जो पहले था एक स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन था। स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन मतलब क्या कि गवर्नमेंट ने कहा है कि कंपलसरी ऐसी एक चीज इंडिया में बनानी ही पड़ेगी, गवर्नमेंट बैक था। जैसे आपके आईसीएसआई क्या है, it's a statutory body. Statutory body एक आईसीएसआई नाम की बॉडी होनी चाहिए। पार्लियामेंट ने एक्सेप्ट किया है कि हमें कंपनी सेक्रेटरीज की जरूरत आने जरूरत गिरने वाली, हमारे देश को प्रोफेशनल्स चाहिए, इसलिए हमारे पास आईसीआई एक्ट है, चार्ट अकाउंटेंट्स का, cs का एक्ट है, सीएमए का एक्ट है। ये सारे क्या ये स्टैट्यूटरी बॉडीज है under the act of parliament. वैसे बच्चों ये आईएफसीआई भी तो जो था ये पार्लियामेंट में एक स्टैट्यूटरी बॉडी थी, लेकिन बाद में इसकी जरूरत हमको पड़ी फॉर, क्योंकि ये डायरेक्टली फंड्स रेज कर पाए कैपिटल मार्केट्स में, इसलिए इसको एक कंपनी में कन्वर्ट किया गया और नाम दिया गया आईएफसीआई लिमिटेड। वैसे बच्चों आपकी आईसीएसआई कोई लिमिटेड कंपनी नहीं है। आईसीआई जो चार्ट अकाउंटेंट्स का institute of chartered accountants of India है, ICI institute of cost accountants of India है, ये कोई कंपनीज नहीं है, ये स्टैट्यूटरी बॉडीज है। वैसे आईएफसीआई भी पहले थी, लेकिन बाद में इसको कंपनी में कन्वर्ट किया गया। सिंस इट्स इंसेप्शन 70 या 70 साल पहले IFCI has witnessed and sustained all business economic cycles. IFCI has been able to maintain the financial sustainability with the consistency of all its stakeholders. ठीक है, cut, cut. In addition to its, बच्चों एक मिनट है, एक ही मिनट। स्नेहा, ओ आपको रूम दिख गया क्या मेरा? कॉल करा मम्मी ने। Okay. <clears throat> So in addition to its core competence in long term lending, तो आईएफसीआई का मेन मेन एम क्या है बच्चों, हमसे मुझे ध्यान से समझना। एक नॉर्मल बैंक पर एक इंडस्ट्रियल बैंक में, इसका नाम क्या है, ये इंडस्ट्रियल बैंक से। एक मिनट सर सर सर, ये हमारी आईसीआईसीआई बैंक जो है, आईसीआईसीआई बैंक, उसमें और इंडस्ट्रियल बैंक में का है का फर्क है? क्यों आप हमको ऐसे अलग अलग हेडिंग में पढ़ा रहे हो? उसको बोलते हो आप प्राइवेट बैंक, इनको आप बोलते हो इंडस्ट्रियल बैंक। बच्चों इनको इंडस्ट्रियल बैंक इसलिए बोलते हैं क्योंकि जहां आप और हम 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 10 लाख का लोन लेते, वहां ये बस 2 करोड़, 20 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़, 2000 करोड़ का लोन लेते हैं। और इनका लोन ऐसा नहीं है कि एक साल भर के लिए दिया, 6 महीने के लिए दिया, 3 महीने के लिए लोन दिया। This loans are for long period of time. इसलिए इनको कहते हैं इंडस्ट्रियल बैंक्स। ये इंडस्ट्री को लोन देने के लिए बने हुए स्पेशल बैंक है। इनका तौर तरीका अलग रहता है। यहाँ पे एक छोटा छोटे छोटे सेविंग्स अकाउंट वगैरह यहाँ पे नहीं बनते जैसे आपके दूसरे कंपनीज में बनते हैं। ये मेन डिफरेंस होगा, ठीक है। चलिए देखिए, जो आपके दूसरे बैंक्स में छोटे छोटे अकाउंट्स बनते हैं वैसे इनके यहाँ पे अकाउंट्स नहीं ओपन करेंगे।
Over the years IFCI has played a pivotal role, इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है in the establishment of various various institutes including and associates that are respected in their their fields. तो बहुत सारे आईएफसीआई ने अलग अलग एसोसिएट्स एंड सब्सिडरी बनाए, जैसे एसएचसीआईएल बनाया, स्टॉक एक्सचेंज का एनएससी बनाया है, ओके, uh, बाद में एलआईसी बनाया है, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस है आज इनके पास, टीएफसीआई है, ओके, बाद में मैनेजमेंट डेवलपमेंट एमआईडीआई है, एमडीआई है, मैनेजमेंट डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट, आइकरा है, ये सारे इंस्टीट्यूट्स को आज कहीं ना कहीं आईएफसीआई ने सपोर्ट किया है। Pivotal role, बहुत important role in establishment of various institutes. अलग अलग इंस्टीट्यूट्स को बनाने के लिए आईएफसीआई ने, इंडियन फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन ने इंडियन फाइनेंशियल मार्केट्स को डेवलप करने के लिए it has played a pivotal role, मतलब क्या बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। The changes in the markets over a period of time, a few of the subsidiaries were divested and currently IFCI group has the following subsidiaries. तो क्या क्या सब्सिडरीज है आईएफसीआई ग्रुप के, लर्न करने की जरूरत नहीं, लेकिन पढ़ना एक बार जरूर। आईएफसीआई के अलग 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 छोटे छोटे सब्सिडरीज। आईएफसीआई के प्रोडक्ट्स क्या आजकल, आज आईएफसीआई आपको क्या क्या दे सकता है, जैसे आईसीआईसीआई का मैंने आपसे कहा, private bank, public sector bank का मैंने आपसे कहा कि इनके पास होते हैं इंश्योरेंस, टर्म इंश्योरेंस का प्रोडक्ट रहता है इनके पास, बहुत सारी चीजें रहती है कि आपको अलग अलग सर्विसेज दे सकते हैं, लोन दे सकते हैं आपको। सर सर वैसे आईएफसीआई क्या देता है, आईएफसीआई के प्रोडक्ट्स के बारे में तो बताइए। चलिए बच्चों आईएफसीआई के प्रोडक्ट सबसे पहले देखो, आईएफसीआई लोन दे सकता है, इनके लोन कैसे रहते हैं, लॉन्ग टर्म रहते हैं। 1945 was the first developed financial institution set up to cater the long term, underline करना कैसा है, लॉन्ग टर्म फाइनेंस देते हैं। IFCI has been the catalyst, catalyst मतलब क्या, एक मीडिएटर है, बीच में कैटालिस्ट बोल के काम करता है, किसके बीच में, robust industrial base of the country. Catalyst मतलब क्या, वो उसको प्रमोट करता है, बेस इंडिया में बन जाए ऐसा प्रमोट करता है, okay, through modernisation, modernisation, export वगैरह वगैरह, through commercially viable and market friendly initiatives in order to continue serving the needs of the industry and society. IFCI offers the following products. ये सारे फॉलोइंग प्रोडक्ट्स को देता है। प्रोजेक्ट फाइनेंस करा के देगा आपको, कॉर्पोरेट फाइनेंस आपको मिल सकता है, स्ट्रक्चर फाइनेंस मिलेगा, right, across industry, service and agro based sectors. देखिए क्या क्या देगा आज आपके प्रोजेक्ट रहेंगे बड़े बड़े, उनको फाइनेंस कर सकता है ये। आज आपको एक स्ट्रक्चर है, आपको फाइनेंस में अलग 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 सोर्स ऑफ फाइनेंस का एक अलग ही मिक्स आईएफसीआई आपको मदद करेगा। इनफ, एग्रो बेस्ड सेक्टर्स के लिए, सर्विसेज के लिए आईएफसीआई सबको लोन देता है, ओके, ठीक है। इसके अलावा प्रोजेक्ट फाइनेंस क्या दिया है, IFCI team professional with in in depth understanding. अब जो काम का बच्चों मैं बताऊंगा, इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग करते हैं, उनका एबिलिटी है टू मीट द ग्रोइंग, हाँ, एंड डाइवर्सिफाइड रिक्वायरमेंट्स। तो बच्चों ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स को ये बहुत ज्यादा लोन देते हैं। बच्चों ग्रीन फील्ड कोई न्यू ब्रांड कंपनी अगर वो आपको स्टार्ट करते हो तो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स को जो एकदम जीरो फील्ड, बच्चों ब्राउन फील्ड मतलब क्या, एक तरह से रिफर्बिश्ड मान लीजिए, ग्रीन फील्ड मतलब क्या, नया नया उगा।
उसको आपने रिवाइव किया, उसमें आप कुछ नया लेकर आ रहे हो, ऐसे प्रोजेक्ट्स को भी वो फाइनेंस करते हैं। ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट को स्पेशल फाइनेंस इमीडिएटली मिल जाता है, क्यों? ज्यादा मच्योर्ड होता है। लेकिन ब्राउन फील्ड, ब्राउन फील्ड मतलब क्या है, जो कुछ था पहले उसके में आप कुछ और नया लेना चाहते हो, उसके लिए आप लोन ले रहे हो, तो ठीक है आईएफसीआई उसके लिए भी लोन दे देता है, लेकिन ग्रीन फील्ड को प्रेफर करता है। आप चीज लेकर आओ कुछ तो लोन आसानी से मिलेगा, क्यों? कुछ नया कर रहे हो मतलब नए लोगों को जॉब मिलेगा, इंडिया के लिए नया एक एम्प्लॉयमेंट आ रहा है, इंडिया की वेल्थ भी बढ़ेगी। Okay, and manufacturing sectors, various sectors covered under the project finance are, project finance में क्या क्या आता है? प्रोजेक्ट फाइनेंस में क्या क्या आता है? Are power sharing, renewable, renewable energy वगैरह वगैरह, roads, gas, blah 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 दिया है, ठीक, कट। कॉर्पोरेट फाइनेंस क्या आता है जल्दी से देखना। कॉर्पोरेट फाइनेंस क्या है? Caters to the varied needs of the diverse set of customers. तो आईएफसीआई क्या करता है? कॉर्पोरेट फाइनेंस भी देता है, बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स को भी फाइनेंस देता है थ्रू बैलेंस शीट फंडिंग। मतलब क्या है कि बैलेंस शीट को देखा जाता है कि बैलेंस शीट को स्क्रूटनाइज किया जाता है, कमॉन अलग अलग सेक्टर्स से अलग अलग एंगल से देखा जाता है कि बैंक की बैलेंस शीट कितनी हेल्दी है। Balance sheet funding loans against shares, lease rental, discounting, promoter funding, long term working capital requirement, capital expenditure, short term etcetera, हर मिल जाएगा। ओके, सिंडिकेशन एंड एडवाइजरी, ये आपको सिंडिकेशन बोल के भी काम करेगा, एक एडवाइजर बोल के भी आपका काम करेगा। सिंडिक मतलब क्या, वो जो चीजों के बीच में एक कैटालिस्ट बोल के काम कर सकता है, सिंडिकेशन करा के दे सकता है, दो सही लोगों को मिला सकता है, ऐसा सिंडिकेट बोल के भी काम करता है आपका आईएफसीआई। साथ साथ आईएफसीआई जो है ये एडवाइजरी सर्विसेज भी देता है आपको। एडवाइजरी सर्विसेज, अगर आपको लग रहा है कोई आपको कुछ कुछ आपको सलाह चाहिए तो आप एक सलाह के लिए आईएफसीआई के पास जा सकते हो, अगर इंडस्ट्रियल डाउट्स आपके हैं तो। We estimate the inputs gathered from our vast and rich experience, etc., etc., rich experience वगैरह देके रखा है, ठीक है, कट करना। तो आईएफसीआई का फुल फॉर्म याद रखना, वो क्या करता है, इंडस्ट्रियल लोन्स देता है, ये भी आप याद रखिएगा। ओके, चलिए last structure products. Structure products क्या रहते हैं, तो हम ये क्या पढ़ रहे हैं, आईएफसीआई आपको कॉर्पोरेट फाइनेंस दे सकता है, वो आपको फाइनेंशियल ये प्रोजेक्ट फाइनेंस दे सकता है, आपके प्रोजेक्ट को फाइनेंस कर सकता है, आपको एक स्ट्रक्चर्ड प्रोजेक्ट्स का भी एक पूरा स्ट्रक्चर्ड फॉर्म चीज तरीके से अरेंज करके भी दे सकता है। तो स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट्स करते हैं। IFCI provides financial solutions to its clients through structured debt and magazine products. Structured debt and magazine products भी चल सकता था, मैगजीन में दिख जाए इतने बढ़िया प्रोडक्ट्स भी ये बनाते हैं। And assist in providing optimal financial solution for various requirements such as sponsor financing, acquisition, uh, pre-IPO financing, off balance sheet structured solutions among others. तो स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट्स मतलब क्या कि आपके स्ट्रक्चर को जो बेस्ट रहेगा वैसा ये सोल्यूशन आपको बना के दे सकते हैं, आपको कैसा चाहिए वैसी चीज में आपको ये बनाकर दे सकते हैं। It provides financial solution to clients, अलग अलग क्लाइंट्स को डेट, magazine products, debt products, mezzanine products and also assist in providing optimal financial solution. आपकी कंपनी के लिए सबसे बेस्ट करेगा ऐसा एडवाइजरी रोल भी आईएफसीआई प्ले करता है। तो ये आईएफसीआई बच्चों क्या था? Financial corporation of India. Okay, project finance corporation of corporation, sorry, ये आईएफसीआई मेरा फुल फॉर्म यहाँ पे लिख रखा था उन्होंने, industrial financial corporation of India. तो इंडस्ट्रीज को फाइनेंस देने के लिए, कॉर्पोरेट को फाइनेंस देने के लिए, प्रोजेक्ट को फाइनेंस देने के लिए, लॉन्ग टर्म फाइनेंस को देने के लिए आईएफसीआई का जन्म हुआ था। कल आप मत चले जाना आईएफसीआई में लोन मांगने के लिए कि भाई मुझे कार लेनी, मुझे घर खरीदना है, लोन दो। ऐसे लोन आईएफसीआई में नहीं, आपको आईसीआईसीआई में जाना पड़ेगा या एचडीएफसी बैंक में या एक्सिस बैंक में, वहां पे आपको छोटी चीजें मिल सकती है। ये इंडस्ट्रियल बैंक से एक दो लाख की नहीं, करोड़ों की बातें करना, करोड़ों की बातें। That is IFCI. Fair enough, yes no. चलिए बच्चों, इसके बाद में एक और छोटे छोटे से और दूसरे बैंक्स भी हमको पढ़ने हैं, जैसे सिडबी एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और भी थोड़े से बैंक्स हैं। बस ये खत्म कर देंगे। ये चैप्टर थोड़ा लेंदी जरूर है, थोड़ा बोरिंग जरूर है, बट डेफिनेटली इसको पढ़कर खत्म करना ये हमारा रोल है, जिसमें मैं आपको बहुत ज्यादा मदद करने वाला हूँ। And I am very sure कि आप भी अपने कोऑपरेशन से इसको डेफिनेटली बड़े आसानी से समझ लोगे। फेयर इनफ स्टूडेंट्स, चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही, फिर हम वापस कल मिलेंगे और कल हम कंटिन्यू करेंगे हमारा आईएफसीआई के आगे का डिस्कशन। ओके, चलो बच्चों जल्दी से बाय बोलिए, बाय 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 बाय। कल से सिडबी पे मिलेंगे। सिडबी एसबीआई का ही पहले सिडबी जो था, okay, small industrial development bank of India, full form तो याद रखना ही है। आईडीबीआई का एक विंग है, सॉरी आईडीबीआई का एक विंग सिडबी, स्मॉल चीजों के लिए। इसके बारे में बच्चों हम कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए see all, take care and God bless you as always dear students, bye bye. चलिए, thank you thank you thank you sir. Sir MCQ का पीडीएफ मिलेगा का बेटा, बना रहे हैं हम एमसीक्यू को। बाय बाय बच्चों, bye, thank you sir ji, bye. Yes, MCQ का पीडीएफ मैं बना रहा हूं, मैं आपको डेफिनेटली बच्चों।
तो बफरिंग हो रहा था बीच बीच में, अरे यार, पर ठीक है बच्चों, बफरिंग होता भी होगा ना तो आप तो सिर्फ एक याद रखना कि मैंने अंडरलाइन करवाया, मैंने आपको कोई बहुत रॉकेट साइंस आज तो कुछ सिखाया नहीं, सिर्फ चीजों का अंडरलाइन किया है। आपने अगर मेरी आवाज मधुर वाणी नहीं भी सुनी होगी तो भी चल जाएगा, अंडरलाइन की हुई चीजें जो है सिर्फ वो देख लेना वीडियो में जरूर, वो इंपॉर्टेंट था आपके लिए मैक्रो एंगल से। ओके, थोड़ा शायद बच्चे उनको ऐसा लग रहा है कुछ बच्चों को बफरिंग का प्रॉब्लम हुआ, but then I think it's okay. आप सिर्फ जो मैंने अंडरलाइन कराई चीजें उस पर डेफिनेटली ध्यान दीजिएगा, बाकी वापस मैं आपको कल करा दूंगा। ठीक है, चलिए बच्चों, अब अभी के लिए आप अगले सेशन में जाइए। Thank you so much. मुझे उम्मीद है कि आपको आपका आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगा, आप उसने बहुत बड़ा थम्स अप आपने इसको दे दिया होगा। कल हम और मिलेंगे बेहतरीन लेक्चर्स के साथ, बेहतरीन कंटेंट के साथ। तब तक के लिए see you all and as always, God bless you.